सर लास्ट क्लास में हमने कॉलेज में share capital issue debenture CFS, देखिए मैं सीक्वेंस से चलूंगा और अगर किसी बच्चे का कॉलेज में इंटरनल होगा तो मुझे स्पेशली आप बता देंगे तो उसको वो चैप्टर प्री रिकॉर्डेड मिल जाएगी। मैं पहले आपका चैप्टर स्टार्ट कर देता हूं, दैट इज share capital, ठीक है। लास्ट क्लास के अंदर, और ये इसलिए भी थोड़ा बहुत ट्वेल्थ से रिलेटेड है, तो पहले मैं आपका share capital चैप्टर आप ही स्टार्ट करते हैं। तो चलिए डिले नहीं करते, फटाफट से स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है हमारा share capital, share capital, ठीक है। इसके अंदर हम क्या-क्या सीखेंगे और ये है क्या, इसके अंदर सर हम एक बेसिक इशू तो सीखेंगे ही सीखेंगे, मतलब बेसिक जर्नल एंट्री हो गया। एक हम सीखेंगे इसमें कॉल्स इन एरियर की ट्रीटमेंट कैसे करें। एक सीखेंगे सर कॉल्स इन एडवांस का ट्रीटमेंट कैसे करें। एक हम सीखेंगे सर अदर देन कैश कैसे एंट्री करें। एक सीखेंगे सर हम शेयर फॉरफीचर। एक सीखेंगे सर हम शेयर रीइश्यू। सर एक सीखेंगे हम आ, कुछ अकाउंट जैसे बैलेंस शीट बनाना। कुछ एक बेसिक बेसिक चीजें मैंने लिख दिया है जिसके आसपास हमारा ये पूरा का पूरा चैप्टर जाएगा कि किस तरीके से रहेगा, ठीक है। मैं फिलहाल ये मान के चलूंगा कि आप सभी बच्चे को इसके बारे में कोई नॉलेज नहीं है और मैं उसी के अकॉर्डिंग लेके चलूंगा। अगर आपको पहले से ये चैप्टर आता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं ये मान के चल रहा हूं कि आप में से किसी स्टूडेंट को इस चैप्टर की कोई खास जानकारी नहीं है और मैं उसी के अकॉर्डिंग बेसिक से मैं इसको स्टार्ट करने जा रहा हूं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वर्ड आता है सर, पहले वर्ड की बात करें तो सबसे पहला वर्ड है हमारा share capital, chapter का नाम ही है। इसको हम इशू ऑफ शेयर के भी नाम से जानते हैं। तो हम पहले ये पूरा ही नाम समझ लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे, है ना। सबसे पहले शेयर का मतलब क्या होता है? शेयर का मतलब होता है हिस्सा, हिस्सा, ठीक है ना। कैपिटल का मतलब क्या होता है हमारा? पूंजी। ये तो हिंदी मीनिंग हो गया। कैपिटल का मतलब क्या होगा हमारा? पूंजी। सर पूंजी का हिस्सा, जैसे अगर हम बिजनेस के टाइप की बात करें, अगर हम बिजनेस की पहले टाइप देख लें क्या होता है, तो सर अगर हम बिजनेस की टाइप की बात करें ना, तो बिजनेस में एक होता है हमारा इंडिविजुअल। अब इंडिविजुअल का मतलब ही ये है कि अकेला मालिक है, ये ये अकेला मालिक है, दूसरा कोई मालिक ही नहीं है, तो इसको तो टेंशन ही नहीं है अपने कैपिटल का हिस्सा विस्सा करने का, कैपिटल का किस तरीके से हिस्सेदारी होगी। दूसरा होता है हमारा partnership firm. Partnership firm, partnership firm में एक से ज्यादा लोग होते हैं, मतलब हो सकता है ए है, बी है, सी है, लेकिन यहां रिस्ट्रिक्शन है कि आप मैक्सिमम 50 लोगों से ज्यादा ले ही नहीं जा सकते, यानी लिमिट है कि अगर आप अपने साथ बिजनेस में लोगों को जोड़ना चाहते हो तो मैक्सिमम कितने लोगों को जोड़ पाओगे, 50, इससे ऊपर जा ही नहीं पाओगे, ठीक है। इसके बाद जो जो हमने देखा है, वैसे तो 7 तरीके के पर्सन होते हैं। एक होता है हमारा कंपनी। सर कंपनी के अंदर भी काफी सारे टाइप हैं, है तो काफी टाइप, लेकिन जिसमें से मैं 3 टाइप जो आपने कभी ना कभी सुना होगा, जैसे प्राइवेट लिमिटेड, जैसे लिमिटेड और जैसे वन पर्सन कंपनी जिसको हम बोलते हैं ओपीसी। और मजे की बात देखो, जो आप यहाँ प्रैक्टिकल पढ़ोगे ना, वो सारा थ्योरेटिकल आप कॉर्पोरेट लॉ के अंदर पढ़ोगे, एज इट इज सारी चीजें। तो एक बहुत अच्छी बात है du के सिलेबस की कि दोनों एक ही सेमेस्टर में, जिससे आप आपस में इसको कोऑर्डिनेट कर पाओगे, ठीक है ना। सर प्राइवेट लिमिटेड के अंदर क्या है सर, रिस्ट्रिक्शन है, यहां पे भी आप मैक्सिमम 200 पर्सन ही रख सकते हो। सर लिमिटेड में कितने मेंबर बनेंगे, कितने लोगों को आप जोड़ सकते हो, यहां पे रिस्ट्रिक्शन नहीं है, पहली बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। ओपीसी में सिंगल रहेगा, वन पर्सन ही रहेगा।
तो हमारा जो शेयर को कैपिटल की बात करें तो हम बात करने वाले हैं सर कैपिटल का शेयर, यानी कैपिटल जैसे सपोज कि कैपिटल का जो शेयर होगा वो कितने लोगों से हम वसूल सकते, मतलब हम कितने अपने लोगों को साथ जोड़ सकते हैं। बड़ी सिंपल सी बात है, हम जितने ज्यादा लोगों को अपने साथ जोड़ेंगे उतना ही ज्यादा हमारा स्ट्रेंथ हो जाएगा, ठीक है ना। जितना मैक्सिमम लोगों को जोड़ेंगे तो पूंजी भी उतनी ज्यादा हमारे पास हो जाएगी, हमारे पास कैपिटल भी उतना सारा हो जाएगा, और जिससे क्या होगा कि हमें बहुत कम एफर्ट में ज्यादा कैपिटल इकट्ठा कर पाएंगे। अगर 200 लोगों से ही पैसा लेना है तो मुझे उन चुनिंदा लोगों के पास जाना पड़ेगा जिसके पास बहुत पैसे हो, लेकिन अनलिमिटेड हो तो उस केस में कोई नहीं रहता। तो हम जो पढ़ेंगे, जितनी भी अकाउंटिंग करने वाले हैं, मैक्सिमम केस के अंदर हम इस कंपनी की अकाउंटिंग करेंगे लिमिटेड के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इसको लेके, तो लिमिटेड के बाद आगे देखते हैं सर इसका मतलब क्या हुआ। यानी सर हम कंपनी, तो पहला शब्द आता है सर कंपनी होता क्या है और कंपनी बनता कैसे है। अगर मैं कंपनी की बात करूं तो कंपनी जो है, यानी कंपनी के आगे सिर्फ कंपनी लिख देने से वो कंपनी नहीं हो जाता, जब तक इसके आगे एक शब्द ना लग जाए जैसे कि लिमिटेड। इस लिमिटेड अगर मैंने सिर्फ कंपनी बोला तो इसका मतलब वो कंपनी नहीं हुआ, उसके आगे शब्द लगना जरूरी है क्या, लिमिटेड। इस लिमिटेड शब्द को लगाने के लिए हमें अपने आप को रजिस्ट्रेशन कराना होता है। इसको हमें क्या करवाना पड़ता है, रजिस्ट्रेशन। कहां रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है सर, कंपनी एक्ट में, कंपनी एक्ट 2013 के अंदर। अभी 13 चल रहा है तो 13 की ही बात करेंगे। इसके अंदर हमें रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। अब कंपनी एक्ट बहुत बड़ा एक, मतलब कि पूरा का पूरा ये एक लॉ है जो कि आप पढ़ोगे भी, ठीक है। तो कंपनी एक्ट में हमें अपने आप को रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। सपोज करते हैं कि मैं शिक्षा धाम यानी एस के डी मैं लिमिटेड बनाना चाह रहा हूं, तो भैया एस के डी मेरे चाहने से नहीं होता, मुझे क्या करना होगा, मुझे इसके पास जाके अपने आप को क्या कराना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन। लेकिन जैसे ही मैं इनके पास जाऊंगा तो ये पहले मुझे सारे के सारे प्रोसेस बताएंगे कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। पहला क्वेश्चन इनका आएगा कि भैया तुम ये बताओ कि तुम्हारी कंपनी का नेम क्या होगा। मैंने बोला भैया मेरी कंपनी का नाम एस के डी लिमिटेड होगा। दूसरा क्वेश्चन पूछा तुम्हारी कंपनी का एड्रेस क्या होगा, मैंने बोला भैया दिल्ली में होगा मेरा एड्रेस। तीसरा क्वेश्चन पूछा तुम्हारे कंपनी का ऑब्जेक्टिव क्या होगा, मैंने बोला भैया मेरी कंपनी का ऑब्जेक्टिव जो है वो एजुकेशन का है। चौथा क्वेश्चन ये पूछा इसने कि भैया तुम्हारी कंपनी के अंदर कितने लाइबिलिटी होंगे, मतलब बाहर से लोन वगैरह, तो अमाउंट बताना है। पांचवा क्वेश्चन मुझसे पूछा तुम्हारे शेयर्स भी होंगे क्या, मैंने बोला मुझे शेयर्स होंगे। अब सर मुद्दे की बात तो यही चैप्टर सीख रहे हैं ना, यानी मुझे एक नंबर देना पड़ेगा इसको शेयर्स का। नंबर का मतलब है एक क्वांटिटी देना पड़ेगा कितने शेयर होंगे। छठा क्वेश्चन पूछेगा भैया तुम कितने लोग हो, यानी मेंबर, लोगों का मतलब जो हमारे साथ जुड़ के काम करेंगे मेंबर। तो ये जो है ना कंपनी लॉ बोर्ड, ये अपने नीचे एक पर्सन रखता है, हम इसके पास डायरेक्ट नहीं जा सकते। ये अपने नीचे जो पर्सन रखता है ना, मैं डायरेक्ट तो इसके पास पहुंच ही नहीं सकता। ये अपने नीचे रखता है किसको सर, रीजनल डायरेक्टर को। जैसे हमारे चार रीजन है, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, तो हर रीजन में एक डायरेक्टर हो गया। अब रीजन रीजनल डायरेक्टर भी अपने नीचे रखता है रजिस्ट्रार्ड ऑफ कंपनी को, दैट इज आरओसी। तो मैं डायरेक्ट कहाँ जाऊंगा, आरओसी के पास। आरओसी बताएगा मुझे ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट लेके आओ, और डॉक्यूमेंट भी किस फॉर्म में लेके आओ, प्रिंटिंग फॉर्म में लेके आओ। मैं सारे के सारे ये डॉक्यूमेंट इनके पास लेके जाऊंगा किस फॉर्मेट में, प्रिंटिंग फॉर्मेट में। जब मैं प्रिंटिंग फॉर्मेट में जमा कर दूंगा उसके बाद आरओसी चेक करेगा वो सारी चीजों को। जब वो सारी चीजों को चेक करेगा, अगर इसमें कोई कमी होगा तो मेरा नाम जो मैं सोच रहा हूं वो रिजेक्ट हो जाएगा, अगर कमी नहीं हुआ तो फिर क्या हो जाएगा, एक्सेप्ट। एक्सेप्ट होने के बाद फिर मैं अपने बिजनेस को क्या कर पाऊंगा, कमेंस कर पाऊंगा। कमेंस का मतलब होता है स्टार्ट कर पाऊंगा, कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस। इसके बाद मैं बिजनेस को स्टार्ट कर पाऊंगा। इसमें से एक पॉइंट है पांचवा जो कि है share capital होगा। तो मुझे अभी बताना होगा कि मेरी कंपनी में कितने शेयर्स होंगे, मुझे अभी बताना पड़ेगा at the time of registration. तो मैं जैसे सपोज करो मैंने बोला कि भैया मेरी कंपनी के अंदर जो शेयर्स होंगे, सपोज करो वो मैंने बता दिया कि भैया ये दस लाख होंगे। तो ये जो मैंने बताया उसको कि मेरी कंपनी में शेयर दस लाख होंगे, और हर एक शेयर पूछा गया भैया दस लाख तो नंबर है, अब हर एक व्यक्ति से आप कितना मिनिमम ले सकते हो, यानी फेस वैल्यू पूछा जा रहा है इसका। फेस वैल्यू, फेस वैल्यू का मतलब होता है एक शेयर कितने का, मैंने बोला दस रुपए का, ठीक है ना। तो मैंने दस लाख, जो दस लाख शेयर है और एक शेयर का प्राइस कितना है, दस रुपए। तो देखा जाए तो इससे मैंने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करा लिया, तो इसलिए इसका नाम क्या पड़ेगा हमारा, ऑथराइज कैपिटल या फिर रजिस्टर्ड कैपिटल या फिर फ्लोटेड कैपिटल या फिर नॉमिनल कैपिटल।
यानी सर हम जितने शेयर से अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाएंगे उसको या तो हम इस डिफरेंट डिफरेंट नाम से जानते हैं और ये डिफरेंट डिफरेंट नाम से बुलाएंगे, like authorise capital, like registered capital, like floated capital, like nominal capital. अब जितने ये मैंने अपने आप को रजिस्ट्रेशन कराया है, मान लो मैं चाहता हूं कि मैं जो है वो 10 लाख कितने एक शेयर में इशू कर दूं, 10 लाख एक शेयर, तो नॉट पॉसिबल। जितने हमने रजिस्ट्रेशन करवाए हैं पूरी लाइफ में उतने ही शेयर को इशू कर सकते हैं, उससे ज्यादा कभी नहीं हो सकता, उससे कम जरूर हो सकता है। तो मान लिया जाए कि मैंने इसमें से, इसमें से मैंने डिसाइड किया कि यार एक काम करते हैं, 5 लाख शेयर बेच देते हैं पब्लिक को। बेचने का मतलब है मैं कैसे बेचूंगा इसको, मैं सब जगह पे एक एडवर्टीजमेंट चलाऊंगा कि मेरी कंपनी, हमारी कंपनी शेयर लेके आई है, आप मेरी कंपनी में क्या करें, इन्वेस्टमेंट करें, और जैसे ही मेरी कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको बहुत सारा फायदा मिलेगा। फायदा कैसे मिलेगा कि मान लिया जाए मेरी कंपनी का 50 लाख रुपए का प्रॉफिट होता है, मान लिया जाए मेरी कंपनी का प्रॉफिट कितना होता है सर, 50 लाख का, 50 लाख डिवाइडेड बाय अगर 10 कर दो, मतलब प्रॉफिट 50 लाख और 5 लाख से डिवाइड कर दो तो आपको हर किसी को 10 रुपए का तो डिविडेंड ही मिलेगा, और जो बाकी का शेयर रहेगा वो तो रहेगा ही रहेगा। इसको दूसरे तरीके से और समझो क्यों शेयर, अ, में पैसे लगाना चाहते हैं लोग, क्योंकि ये एक अपना इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट चैप्टर है जो कि आप सेमेस्टर 4 में पढ़ोगे कि शो-, शेयर मार्केट से रिलेटेड वही रहेगा। देखो मान लो मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, इसको टू भी कंटिन्यू करेंगे। मेरी कंपनी का मान लो आपने शेयर खरीदा और एक शेयर के लिए मुझे कितना पेमेंट किया आपने, 10 रुपए। अब कंपनी का जो प्रॉफिट हुआ दैट इज प्रॉफिट हो गया 60 लाख, ठीक है, और कंपनी के पास कितने शेयर इशू हैं, 5 लाख, 5 लाख इशूड हैं, तो हर एक के हिस्से में 12-12 रुपए आएगा। जो इस प्रॉफिट को इस नंबर ऑफ शेयर्स में बांट दिया, इस प्रॉफिट को हम बोलते हैं डिविडेंड। इसको क्या बोलते हैं, आपको 12-12 रुपए इस साल मिल जाएंगे, और जो आपने मेरी कंपनी में 10 रुपए लगाए थे वो तो है ही लगे हुए। अब जब आपको पता चलेगा कि भाई 10 रुपए लगा के और मेरे को 12 रुपए मिल चुके हैं और मेरे 10 रुपए तो अभी भी कंपनी के अंदर है ही हैं, तो आप प्रॉफिट में बहुत ज्यादा आ गए एक साल के अंदर। तो आप इस शेयर्स को खरीदने के लिए आपके साथ साथ आपके जानने वाले और जिसको ये बात पता चलेगा सभी खरीदने जाएंगे। यानी अचानक से इस शेयर्स की क्या हो जाएगी, डिमांड जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। और जैसे ही इस शेयर्स की डिमांड इंक्रीज होगी वैसे ही लोग बाग क्या करेंगे, इसके प्राइस बढ़ा देंगे, बोलेंगे मैं 10 का नहीं बेचूंगा, 15 रुपए का अपना शेयर बेचूंगा। आप में से ही कोई तैयार हो जाएगा।
आप में से कोई तैयार हो गया कि कितने का दोगे आप? मैंने बोला भैया दस में खरीदा था दे दो। बोलो दस का तो लिया ही था, आप तो बहुत मांग रहे हैं मेरे से, मैं दस का क्यों बेचूं, मैं तो पंद्रह के दूँगी या पंद्रह का दूँगा। तो ऐसे सिचुएशन में मेरे शेयर का प्राइस कितना हो गया? अब देखो मेरे पास एक शेयर है और उसकी वैल्यू कितनी हो चुकी है पंद्रह, और मुझे बारह रुपए क्या मिल चुका है डिविडेंड। ये डिविडेंड तो मिल ही रहा है और मेरे शेयर का प्राइस भी साथ के साथ बढ़ रहा है। यहाँ यहाँ डबल बेनिफिट है, एक तो शेयर के प्राइस में भी अप्रिसिएशन और दूसरा डिविडेंड भी। लेकिन नुकसान भी हो सकता है, क्या पता शेयर का प्राइस नौ रुपए हो जाए और क्या पता कंपनी लॉस में हो, डिविडेंड भी ना मिले। तो दोनों चीजें हैं, रिस्क एंड रिटर्न दोनों चीजें हैं। सबसे ज्यादा रिस्की फैक्टर माना जाता है। तो लोग बाग इसलिए शेयर मार्केट में पैसे इन्वेस्ट करते हैं लालच के लिए। मान लो अगली बार कंपनी का एक करोड़ प्रॉफिट हो जाए और पांच लाख ही शेयर रहेंगे तो कितने हो गए, हर किसी को कितने मिल गए, बीस बीस रुपए हर व्यक्ति को मिलेगा। क्या मिलेगा? बीस बीस रुपए एज अ डिविडेंड। और आपके जो पैसे लगे थे वो तो है ही है। फिर लोग बाग उस शेयर्स के बारे में पता चलेगा, कोई बोलेगा भाई मैं तो तीस का बेचूँगा, कोई तो चालीस का बेचूँगा। तो आप हिसाब लगाओगे यार दस का पंद्रह का ले लेता तो ठीक था, आप देखो ये कितना हो गया, बीस हो गया। अब सोचोगे यार बीस का ले लेता हूं तो कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। इस तरीके से शेयर्स का प्राइस बढ़ता जाता है। अगर मैं आपको बोलूं तो एक कंपनी है एम आर एफ, ठीक है, इसका शेयर्स का जो फेस वैल्यू है दस रुपए, लेकिन आज की डेट इसी तरीके कर करके एक शेयर का प्राइस हो चुका है डेढ़ लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए से ऊपर। अगर मान लो आपने उस जमाने में जब इसने शेयर दिए थे, अगर आप सौ शेयर ले लेते तो आज आपको डेढ़ लाख इंटू में सौ, डेढ़ करोड़ रुपए आपके पास होता। और उस टाइम कितने खर्च करते, मात्र हजार रुपए लगाते, और आज कितना हो जाता, डेढ़ करोड़ रुपए हो जाता। और डेढ़ करोड़ तो होता ही, और हर साल जो आपको डिविडेंड मिलता वो तो अलग था। तो लोग बाग इसलिए सिर्फ शेयर मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं। तो जब कभी भी शेयर मार्केट में पैसा, जैसे इसलिए पैसा भी लगाना चाहते हैं, और कंपनी का क्या फायदा है, कंपनी को बिना इंटरेस्ट के क्या मिल जाता है, ब्याज बिना इंटरेस्ट के पैसा मिल जाता है, कैपिटल। आपने मेरे पास अगर पैसे दिए यार मिलके बिजनेस करते हैं और कंपनी में नुकसान हो गया, तो आप थोड़ी बोलोगे भाई मेरा नुकसान का तू भरपाई कर, तेरी वजह से हुआ है। मैंने बोला है बिजनेस तो दोनों ने मिलके किया था, और जब दोनों ने मिलके बिजनेस किया था तो इसमें नुकसान तेरा भी आधा होगा और मेरा भी आधा होगा। अब हो गया सो हो गया। अब ऐसे थोड़ी बोलेगा नहीं भाई मेरे पैसे वापस दे दे, मैं तेरे साथ बिजनेस अब नहीं करूँगा। तो जो पैसे मेरे को मिले हैं वो इंटरेस्ट फ्री है, वो पैसे डूबे तो वो आपके डूबेंगे, कंपनी को उससे मतलब नहीं है, सबके ही साथ में चलेंगे। तो मान लो इस दस लाख को मैंने रजिस्ट्रेशन करवाया, ऑथराइज करवाया, इसमें से मैंने डिसाइड किया कि मैं पब्लिक को दूँगा। मैं किसको दूँगा, पब्लिक को दूँगा। तो इसे हम पब्लिक ऑफर भी बोल देते हैं, या इसी को हम क्या बोल देते हैं, इशू शेयर। इसी को क्या बोल देते हैं, इशू शेयर। एक सेकंड, नहीं अभी तो लाइव ही था, एकदम से डिस्कनेक्ट हो गया। एक मिनट देख लेता हूँ, रुक जाओ। एक मिनट रुक जाओ, मैं करता हूँ, फिर दोबारा करता हूँ मैं इसको लाइव। हाँ कोई बात नहीं, आपको जो पार्ट मिस हुआ है वो मिल जाएगा अभी। सभी आई डोंट नो कैसे डिस्कनेक्ट हो गया, कुछ एरर आया होगा। मैं तो क्लास ले ही रहा हूँ फिलहाल, ठीक है। अब क्लियर है एक बार बता दीजिए फटाफट से। वॉइस वगैरह क्लियर है तो मैं आगे बढ़ूं, मैं रिपीट कर देता हूं। क्लियर है, चलिए ठीक है। मैं रिपीट कर देता हूं मैंने कितना बताया और क्या बताया, क्योंकि शायद डिस्कनेक्ट हो गया था क्लास। तो मैं सिर्फ बातें क्या कर रहा था कि हमारा मान लेते हैं कि मैंने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाया कितने से सर, 10 लाख शेयर से। तो इसको हम बोलेंगे ऑथराइज कैपिटल, इसको बोलेंगे रजिस्टर्ड कैपिटल, इसको बोलेंगे फ्लोटेड कैपिटल, इसको बोलेंगे नॉमिनल कैपिटल। और हर एक शेयर का ना एक अपना वैल्यू होता है, इसको बोलते हैं फेस वैल्यू, या फिर इसको हम बोल सकते हैं नॉमिनल वैल्यू भी बोला जा सकता है, ठीक है। अब इसमें से मैंने डिसाइड किया कि यार चलो 5 लाख शेयर इशू किया जाए, क्योंकि ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि मैं इससे ज्यादा इशू कर दूं। हाँ, इससे कम इशू करना पॉसिबल है। मैंने डिसाइड किया कि मैं इसमें से कितने शेयर इशू कर दूं, 5 लाख। तो जब ऐसे 5 लाख शेयर इशू करूंगा तो उसको क्या बोलेंगे, या तो आप पब्लिक ऑफर बोल सकते हो या फिर इशू शेयर बोल सकते हो। अब जरूरी थोड़ी है कि जितने शेयर्स आप पब्लिक को देना चाहते हो उतने ही शेयर पब्लिक ले। इसके अंदर दो चीजें हो सकती हैं, या तो जितना आप चाहते हो वो सारा ले ले, यानी फुल्ली ले ले, फुल्ली यानी कितने बिक गए आपके शेयर। मैं नंबर में बात कर लेता हूं, जल्दी समझ में आ जाएगा आपको। मान लो मैं बेचने गया, शेयर देने गया पब्लिक को तो पूरे 5 लाख। तो अगर ऐसा सिनेरियो हुआ कि 5 लाख, तो इस सिचुएशन में इसको बोलेंगे हम फुल्ली सब्सक्राइब।
ठीक है, फुल्ली सब्सक्राइब, पेड अप नहीं, फुल्ली सब्सक्राइब। मान लो इसमें से जो है पांच लाख बीस हजार लोगों ने मांग लिए, मांग लिए कि भैया पांच बीस दो, तो नहीं, इसके अंदर हो जाएगा आपका ओवर सब्सक्राइब, ओवर सब्सक्राइब, ठीक है, ये लोगों ने मांगा और इसको हम बोलते हैं अप्लाई भी बोल देते हैं इसको, कि लोगों ने क्या किया है, अप्लाई किए हैं। लेकिन मैं अगर पांच लाख बीस हजार मांग लेते हैं तो मैं पांच बीस थोड़ी ना दे दूंगा, मैंने जितना इशू करने का परमिशन लिया है लॉ से, सिर्फ पांच लाख में उतने ही दूंगा, बाकी बीस हजार के पैसे वापस कर दूंगा मैं, ठीक है। इसके बाद अगर आगे देखा जाए, मान लेते हैं कि चार लाख नब्बे हजार लोगों ने मांग लिया, तो इस सिचुएशन में इसको क्या बोला जाता है, अंडर सब्सक्राइब। और हमेशा याद रखिएगा जो अंडर सब्सक्राइब होगा वो कम से कम आपका नाइन्टी परसेंट हो सकता है, नाइन्टी परसेंट से ज्यादा हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर आप इसका दस परसेंट लगाओ तो आप चार पचास तक शेयर, अगर मान लिया जाए कि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ तीन लाख लोगों ने अप्लाई किया तो हम इस शेयर को अब इशू नहीं कर पाएंगे। गवर्नमेंट का रूल है कि कम से कम तो आपको नब्बे परसेंट बेचना ही पड़ेगा। तो मिनिमम सब्सक्राइब कितना होता है, नब्बे परसेंट, इसको बोलते हैं मिनिमम सब्सक्राइब, इसको बोलते हैं सर हम मिनिमम सब्सक्राइब, ठीक है। तो यहां पे हमने क्या वर्ड देखा sir, authorise capital, fully subscribe, over subscribe या फिर अंडर सब्सक्राइब हमने देख लिया यहाँ पे, फुल्ली सब्सक्राइब और ओवर सब्सक्राइब मैंने बोल दिया। मैं दोबारा कर दूंगा रिपीट, कोई बात नहीं। तो मैं क्या कह रहा था, मैं दोबारा एक बार फटाफट से रिपीट कर देता हूं। जितने शेयर से हम अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाते हैं उसको क्या बोला जाता है, रजिस्टर्ड कैपिटल, या क्या बोला जाएगा ऑथराइज कैपिटल, या क्या बोला जाएगा आपका फ्लोटेड कैपिटल, या बोला जाएगा नॉमिनल, जिससे रजिस्ट्रेशन करवाया। जितने मेरे पास शेयर हो गए उसमें से जितने शेयर हम पब्लिक को ऑफर करेंगे उसको क्या बोलेंगे, पब्लिक ऑफर या फिर इशू शेयर, ठीक है। अब इसमें से जितना पब्लिक मांगेगी, हो सकता है कि इस पांच लाख में से पब्लिक ने पूरे पांच लाख शेयर मांग लिए, तो इसको क्या बोलेंगे, फुल्ली सब्सक्राइब। ऐसा भी पॉसिबल है पांच लाख में से पब्लिक बोल रही है भैया मुझे तो पांच बीस दो, लेकिन पब्लिक ऐसा क्यों करेगी, क्योंकि एक पर्सन अप्लाई नहीं करेगा। मान लेते हैं पांच लाख शेयर है, अब यहां पे हुआ ऐसा कि हर किसी ने, मेरे पास जो पब्लिक है, एक ने मेरे से दो लाख मांग लिया, एक ने बोला भाई मेरे को तीन लाख दे दो, एक ने बोला मेरे को बीस हजार दे दो, तो मेरे पास टोटल पैसे कितने शेयर्स के आ गए, पांच लाख बीस हजार। मैंने बोला भैया हम तो पांच लाख बीस हजार शेयर नहीं दे सकते, हमारे पास तो सिर्फ और सिर्फ राइट और मेरे पास जो पावर है वो पांच लाख देने का ही है, तो बाकी बीस हजार को हम वापसी कर देंगे। तो ऐसे सिचुएशन को क्या बोलते हैं हम, ओवर सब्सक्राइब्ड। लेकिन अब मैं पांच लाख बेचने गया और हो सकता है पांच लाख भी नहीं बिका, उससे कम लोग खरीदना चाह रहे हैं, मेरी कंपनी की इतनी अच्छी रेपुटेशन नहीं है, तो उसको क्या बोला जाता है? अंडर सब्सक्राइब। और अंडर सब्सक्राइब के केस में मिनिमम कितना बिक जाना चाहिए तभी आप आगे की कार कंपनी बढ़ा सकते हो, दैट इज नाइन्टी परसेंट। अगर आपके नाइन्टी परसेंट से कम बिकते हैं तो आप आगे बढ़ ही नहीं पाओगे, जो कि है हमारा मिनिमम सब्सक्राइब के नाम से जानता है या मिनिमम सब्सक्रिप्शन के नाम से। और हर शेयर का एक वैल्यू होता है, जो कि एक वैल्यू जिसको मैंने नाम दे दिया दस रुपए, दस भी हो सकता है, एक रुपए भी हो सकता है, पचास भी हो सकता है, लेकिन ज्यादातर कंपनी स्टार्टिंग किससे करता है? दस से। इसको क्या बोला जाता है सर? फेस वैल्यू, या फिर क्या बोला जाता है सर? नॉमिनल वैल्यू। दोनों में से कोई भी वर्ड इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है, यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर है तो आगे हम बढ़ जाएं। बिल्कुल आपको ये वीडियो सारी रिकॉर्डिंग मिल जाएगी और उसको भी आप देख पाएंगे। यहां तक हर एक स्टूडेंट को क्लियर है तो यस या नो में जवाब दे दीजिए। हाँ बिल्कुल, पहली क्लास देखें, थ्योरी प्रैक्टिकल सारी चीजें पिछली क्लास में डिस्कस कर लिया था। आ, वेदांत का कहना है कि सर क्लियर, यस क्लियर, आगे बढ़ा जाए। चलिए, अब होता ऐसा है कि देखिए, अब मैंने बोला कि मेरे शेयर्स का जो फेस वैल्यू रहेगा, ध्यान से देखिएगा, वो रहेगा दस रुपए। तो कंपनी के पास एक डर है कि अगर कंपनी ने मान लिया जाए कि पांच लाख शेयर, अगर कंपनी ने पांच लाख शेयर इशू किया तो कंपनी को मिनिमम कम से कम चार लाख यानी नाइन्टी परसेंट शेयर्स तो बेचने ही बेचने हैं। अगर चार लाख पचास हजार शेयर नहीं बेच पाया तो ऐसे सिचुएशन में बताओ क्या होगा? ऐसे सिचुएशन में वो कंपनी अपने कंपनी आगे के प्रोसीजर ही नहीं कर पाएगा। तो कंपनी अगर मान लेते हैं कि यहाँ पे आप पांच पर्सन बैठे हुए हो और आप सबके पॉकेट में दस दस रुपए है, तो आप कितने शेयर अप्लाई कर पाओगे? तो आप ऑब्वियस सी बात है, आप मेरी कंपनी के कितने शेयर खरीद पाओगे? सिर्फ पांच। लेकिन मैं बोलूं यार एक काम करना, दस रुपए है ना, अभी दस मत दे, तू मेरे को अभी ना आ, पांच रुपए दे दे, सभी पांच पांच रुपए लेके आ जाओ। तो अगर पांच पर्सन है और सबके जेब में दस ही रुपए है तो अब आप कितने शेयर अप्लाई कर पाओगे? हर एक व्यक्ति दो। तो ऐसे सिचुएशन में कितने शेयर अप्लाई कर पाओगे आप? दस। अगर मैं शेयर्स को टुकड़ों में मांगू तो आप कहीं ज्यादा नंबर ऑफ शेयर्स अप्लाई कर पाओगे, और जब आप ज्यादा नंबर ऑफ शेयर्स अप्लाई कर पाओगे तो मुझे मिनिमम सब्सक्रिप्शन वाला डर नहीं होगा। इसलिए कंपनी के अंदर सिर्फ मैं बुकिश बात करूं, बुक की बात करूं कि ये बताया जाता है कि ये दस रुपए को दो तरीके से मंगवा सकते हैं। या तो आप मंगवा सकते हो लमसम। लमसम मतलब होता है एक साथ भाई दस रुपए लेके आओ, हम नहीं जानते इसके अंदर। दूसरा ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि भैया दस रुपए है और दस रुपए एक साथ मतलब दस रुपए को आप किस पे लेके आ जाओ, एक किस्तों में लेके आ जाओ। अब किस्तों में कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपके सामने बता देता हूं कि एक काम करो, अभी आप ना दो रुपए लेके आ जाओ, फिर एक काम करना आप तीन रुपए लेके आ जाना, आ, तीन रुपए, फिर एक काम करना आप एक रुपए लेके आ जाना, फिर एक काम करना आप दो रुपए लेके आ जाना, फिर एक काम करना आप एक रुपए लेके आ जाना, फिर एक काम करना एक रुपए, तो टोटल दस हो गए नहीं हो गए? आ, तीन दो पांच, तीन दो पांच, दस हो गए। तो मैं आपसे इस टुकड़ों में मंगाऊंगा, तो इसको बोला जाता है इंस्टॉलमेंट। और हमारे सारे सवाल इसी पैटर्न पे होंगे। लमसम वाला सवाल एग्जाम में नहीं पूछा जाता, कौन सा पूछा जाएगा? इंस्टॉलमेंट में। लेकिन भाई मैं कैसे बोलूंगा ये भी दो है और ये भी दो है, ये भी एक है, ये भी एक है, तो मैं आपसे जब मंगवाऊंगा तो अगर मैं बोलता हूं कि आप दो रुपए लेके आओ, तो आप बोलोगे सर ये वाला दो लेके दूं या ये वाला ला के दूं, या मैं बोलूं एक रुपए लेके आओ तो आप बोलोगे सर ये वाला या ये वाला, या सपोज करो सभी का सेम इक्वल हो जाए तो कंफ्यूजन है। तो इसलिए हर एक जितनी बार मंगवाऊंगा हर किसी का एक अपना नाम होगा। जो पहली बार मंगवाया जाएगा, पहली बार जो मंगवाया जाएगा इसको बोला जाएगा शेयर एप्लीकेशन, इसको बोला जाएगा। अगर मैं बोलूं भैया शेयर एप्लीकेशन का पैसा आ गया तो समझ जाना जो पहली बार था वो आ गया। दूसरी बार जो होगा उसको बोला जाएगा शेयर अलॉटमेंट, यानी दूसरी बार का जो आएगा उसको नाम दे दिया एक शेयर अलॉटमेंट। तीसरी बार जो होगा उसको बोला जाएगा शेयर फर्स्ट कॉल, क्योंकि इसके बाद जो भी आएंगे उसका ऐसे ही नाम चलेगा। इसके बाद जो होगा उसको बोलेंगे शेयर सेकंड कॉल, यानी नंबर चलेगा इसके बाद ना। अब इसके बाद आप सोचो क्या होगा, इसके बाद जो होगा उसको क्या बोलेंगे सर, शेयर थर्ड कॉल, ऐसे नंबर चलता जाएगा। पहले और दूसरे का नाम फिक्स है और तीसरे के बाद क्या चलेगा हमारा नंबर चलेगा। पहले शेयर एप्लीकेशन, फिर अलॉटमेंट, उसके बाद first call, second call, third call, fourth call, जितना भी हो। लास्ट में ये वाला जो है ये कितना हो गया हमारा, इस अगर देखा जाए ये यहाँ पे, तो यहाँ पे शेयर आप फोर्थ कॉल भी बोल सकते हो और एक और नाम है इसका दैट इज फाइनल कॉल, यानी लास्ट वाले को एक फाइनल कॉल बोल लो या नंबर के हिसाब से जो नंबरिंग पड़ रही है वो बोल सकते हो। तो ये तो हो गया जब टुकड़ों में मंगाया जाता है तो ये रहे। जैसे अगर मैं बोलूं भाई थर्ड कॉल का एक रुपए ला तू थर्ड कॉल का, तो आपको पता होगा कि भैया थर्ड कॉल यानी ये वाला पैसा मंगवा रहे हैं।
अगर मैं बोलूँ एक रुपए लेके आ, अब आप भूल गए तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कौन से एक रुपए ये वाले देने थे या ये वाले ने देने थे या लास्ट ही बच गया। मैं बोलूँ एक रुपए लेके आ तो आप बोलोगे दे तो दिया लास्ट के एक रुपए। तो मैं आपसे जब भी मांगूँगा तो एक आपको चिट्ठी दूँगा मैं, यानी आपको ईमेल पे एक लेटर दूँगा। वैसे तो पहले नॉर्मल आता था, ईमेल पे लेटर दूँगा और आपको बोला जाएगा कि आप हमारी कंपनी के सदस्य हो, मेंबर हो, और प्लीज आपका ना मैंने ये पैसे दस रुपए लेने थे आपसे, जिसमें से मैंने मान लो सात रुपए या आठ रुपए ले लिए हैं, अब एक रुपए और दे दीजिए, फिर एक बच जाएँगे, ये बताएँगे। और आपको चौदह दिनों का टाइम दिया जा रहा है, चौदह दिनों के अंदर आप पैसे को जमा कराएँ। ऐसा नहीं कि भाई पैसे दे दो। अब चौदह दिनों तक अगर मुझे आपने पैसे भेज दिए तो ठीक, फिर आपको अगर नहीं भेजे तो फिर मैं आपको रिमाइंडर दूँगा कि भैया आप अपने पैसे नहीं भिजवाए, भिजवा दीजिए, नहीं तो फिर कंपनी के लीगल प्रोसीजर होंगे और आपके शेयर फोरफीचर भी हो सकते हैं। तब जाके शेयर क्या होता है, फोरफीचर होते हैं। तो इसके अंदर देखो सबसे पहले बेसिक बेसिक टर्म्स हमने क्या क्या देखा अभी सर। अभी बेसिक टर्म्स में देखा कि फुल्ली सब्सक्राइब, ओवर सब्सक्राइब और या फिर अंडर सब्सक्राइब। इसके बाद क्या देखा सर, शेयर एप्लीकेशन देखा, अलॉटमेंट देखा, फर्स्ट कॉल देखा, सेकंड कॉल देखा, ये सारी चीजें हम बेसिक बेसिक देखते आए। अब हर चीज के कुछ और बेसिक टर्म्स है। पहले तो आज की क्लास तो हमारी बेसिक टर्म्स में ही चली जाएगी और जनरल एंट्री बेसिक्स क्या होती है उसमें, यहाँ तक किसी बच्चे को दिक्कत है और जो बच्चे नए हैं बिल्कुल नहीं पढ़ा, शायद उसको थोड़ा रिमाइंड हो गया होगा और अभी रिसेंटली पढ़ के आए हो, मेरे हिसाब से यहाँ तक तो क्लियर होगा। आज की क्लास तो थोड़ी स्लो चलेगी आपकी। टेक्निकल इशू की वजह से क्लास ब्रेक हो गई, कोई बात नहीं, मैंने जितना अभी बताया है रिपीट करके उतना ही पढ़ाया था, ज़्यादा नहीं। और दोबारा अभी जब वीडियो अपलोड होगा दोबारा से तो जो बीच में मिसिंग हो गया वो आपको मिल जाएगा, आप देखेंगे उसमें यही बता रखा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाया जाए। सर अब जैसे कि मेरे शेयर्स का प्राइस, जैसे बोला कि सर जो शेयर्स का प्राइस है वो मान लेते हैं कि दस रुपए है, ठीक है। अब दस रुपए प्राइस है तो इसको टुकड़ों में मंगा लिया जाए। अब जब टुकड़ों में मंगा लिया जाएगा तो टुकड़े में मंगाने का मतलब कितने टुकड़े हो सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है, लेकिन कुछ तो लिमिट रखोगे सर। हाँ, आप स्टार्टिंग में एक लिमिट होती है, स्टार्टिंग में लिमिट होती है कि मान लो मैं बोलूं कि भाई एक काम कर, दस रुपए का है तो दस पैसे लेके आ, ठीक है ना, दस पैसे लेके आ। तो लॉ ये कहता है कि भैया जो एप्लीकेशन का पैसा मंगाओगे उसकी लिमिट सेट करो। ऐसा थोड़ी आप बोलोगे एक पैसा लेके आओ, दो पैसा लेके आओ। तो मिनिमम आपको पच्चीस, पाँच परसेंट, मिनिमम कितना, पाँच परसेंट तो आपका होना ही होना चाहिए। पाँच परसेंट किसका सर, आपके फेस वैल्यू का। तो मिनिमम जो एप्लीकेशन का पैसा होगा पाँच परसेंट होगा। जैसे मैंने मान लो सपोज मैंने दो रुपए मांग लिया, लेकिन अगर मैं यहाँ लिख दूँ कि यहाँ मिनिमम कितना हो सकता है तो मिनिमम दैट इज फाइव परसेंट. याद रखिएगा ये बात पूछा जाता है। और आपके एग्जाम में ऐसा नहीं है, कई बार बीस बीस नंबर के एमसीक्यू भी दे देते हैं, वो एकदम से पैटर्न चेंज हो जाता है तो पता चला कि भाई बीस नंबर के एमसीक्यू में यही सारी बातें पूछ ली उन्होंने बीस नंबर के। और ऐसा नहीं आप टेन ईयर लोगे तो देखोगे आए हुए हैं ऐसे एमसीक्यू, एक एक नंबर वन लाइन है ट्रू फॉल्स के अंदर ऐसे पूछ लिए जाते हैं।
ठीक है। इसके बाद सपोज करो मैं थोड़ा सा बोल देता हूं कि भैया तीन रुपए हैं, इसके बाद मैंने कर दिया दो रुपए या तीन रुपए, और तीन रुपए की जगह पे कुछ और अमाउंट रखना चाहते हैं, आ, दो रुपए, इसके बाद एक रुपए और इसके बाद दो रुपए, ये पूरा हो गया। अब ना दो पर्सन यहाँ पे इन्वॉल्व है, जब भी कभी शेयर्स का काम होता है तो यहाँ पे दो पर्सन इन्वॉल्व होता है, एक होता है कंपनी, एक होता है शेयर होल्डर। कंपनी हमेशा आपसे कॉल करेगा, कॉल का मतलब मांगेगा, और जो शेयर होल्डर यानी जो शेयर, ये हमेशा आपको पेड करेगा। तो जब कंपनी आपसे मांगेगा उसको बोलेंगे कॉल्ड अप, और जो शेयर होल्डर आपको पेड करेगा उसे क्या बोलेंगे, पेड अप। दोनों में फर्क है, एक क्या है हमारा कॉल्ड अप है और एक क्या है पेड अप है। ये बात समझ में आई आपको? अब देखो ध्यान से देखना, जैसे मान लो कंपनी ने बोला कि भैया तुम इसको थोड़ा सा सिस्टमेटिक कर देते हैं ताकि दिक्कत ना हो समझने में आप, ठीक है। मैं यहां बोलूंगा, आप बताना। पहला पॉइंट, पॉइंट नंबर वन लिख लेते हैं इसको। कंपनी ने बोला आप ये दे दो, और आप ये भी दे दो, आप ये भी दे दो, आप ये भी दे दो और आप ये भी दे दो। तो बताओ कंपनी ने आपसे कितने मांगे, पूरे दस रुपए मांग लिए। तो पहले केस के अंदर कॉल्ड अप कितना है, यानी मैं कॉल्ड अप, कॉल्ड अप दस रुपए। अब शेयर होल्डर ने ये भी दिए, ये भी दिए, ये भी दिए, ये भी दे दिए, यानी शेयर होल्डर ने भी जैसे जैसे मांगे गए सब दे दिए। तो यहां पे पेड अप क्या होगा, पेड अप कितना होगा, दस रुपए। अब क्योंकि सारा सारा हो गया तो इसलिए इसको एक और नाम से जाना जाता है fully called up. Fully called up मतलब सब मांग लिया, और क्योंकि सारा इसने दे दिया तो इसको एक और नाम से जाना जाएगा फुल्ली पेड अप। समझ गई बात आप, ठीक है ना। मैं ऐसे बताता जा रहा हूं आपको, जैसे होगा रजिस्टर में नोट करने के लिए बाद में भी वीडियो मिल जाएगी, उसके हिसाब से आप नोट कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आगे आ जाते हैं सर, और भी पढ़ते हैं कोई पॉइंट नंबर दो। अब कंपनी ने ये मांगा, ये मांगा, ये मांगा और ये मांगा, और ये बोला अभी नहीं मांग रहे। तो यहां पे जो कॉल्ड अप होगा कंपनी की तरफ से होगा ना कॉल्ड अप, कितना होगा कॉल्ड अप, हमने लास्ट वाला नहीं मांगा तो आठ, और पेड अप जो होगा शेयर होल्डर ने मान लेते हैं सब दे दिए, तो पेड अप जो होगा वो कितना होगा सर, वो होगा हमारा आठ। लेकिन यहां पे एक बात और आती है कि जो कंपनी ने ये वाले पैसे नहीं मांगे, जो शेयर्स का पैसा नहीं मांगता, उसको हम दो नाम से जानते हैं। यानी इस वाले केस के अंदर हमारा, मैं बोलूं अनकॉल्ड कितना है, तो दो। और इसी को एक नाम से और जानते हैं, that is reserve capital, reserve capital. इसी को किस नाम से जानते हैं? अब ये कंपनी ऐसा क्यों करती है? कंपनी को अभी जरूरत नहीं है इसलिए नहीं मांग रही, और लेकिन जब जरूरत पड़ेगा कंपनी तो मांग लेगी, तो ये रिजर्व कर रखा है कि जरूरत के टाइम पे मांगेंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं, एक और केस देख लेते हैं, थर्ड केस। थर्ड केस, अब इसको लाइन से कर देते हैं ना, दो केस हो गए, तीसरा केस आ जाओ। तीसरे केस में जो है ये भी मांग लिया कंपनी ने, ये भी मांग लिया, ये भी मांग लिया, ये भी मांग लिया और ये भी मांग लिया। तो यहाँ पे बताओ कॉल्ड अप कितना होगा? कॉल्ड अप होगा यहाँ पे दस रुपए। लेकिन शेयर होल्डर ने क्या करा, शेयर होल्डर ने, सिर्फ शेयर होल्डर ने ये नहीं पेड किया, तो यहाँ बताओ पेड अप कितना होगा? पेड अप कितना होगा यहाँ? आठ। लेकिन शेयर होल्डर की तरफ से या कंपनी एक और वर्ड यहाँ पे यूज करने वाला है, एक और जो वर्ड यूज करेगा दैट इज यूज क्या करेगा यहाँ पे सर, कॉल्स इन एरियर हो गया, दैट इज दो रुपए। यानी जितने पैसे शेयर होल्डर देने से मना कर देता है तो उसको हम क्या बोलते हैं सर, कॉल्स इन एरियर बोलते हैं। जितने पैसे शेयर होल्डर देने से मना कर देता है उसको क्या बोलते हैं, कॉल्स इन। तो जितने कंपनी ने मांगे कॉल्ड अप, जितने शेयर होल्डर ने दिए पेड अप, जितने कंपनी ने मांगे और शेयर होल्डर ने नहीं दिए वो क्या होता है, कॉल्स इन एरियर। जब कॉल्स इन एरियर होगा तो यानी शेयर होल्डर कहीं ना कहीं यहाँ पे कंपनी को पैसा नहीं दे रहा, तो कंपनी के पास अधिकार होता है कि वो इस पे इंटरेस्ट ले, वो इस पे कितना ले, इंटरेस्ट। और इंटरेस्ट लेने का अधिकार जो है ना वो पता है कितना है आपका, पांच परसेंट, पांच नहीं सॉरी रेट चेंज हो गया, पांच पुराना था, दस परसेंट है, ठीक है ना, पहले पांच हुआ करता था, दस है। कितना रेट है इंटरेस्ट पे, दस परसेंट ले सकता है ब्याज के भैया आपने नहीं दिया आपको ब्याज देना होगा। ठीक उसी तरीके से एक तरीके से ईएमआई तो है, आपसे मांगा गया किस्त, आपने नहीं दिया तो पेनल्टी लग गई आपके ऊपर, ठीक है। केस नंबर थ्री के बाद आ जाते हैं सर केस नंबर चार। केस नंबर चार, मान लिया जाए कंपनी से ये मांगा, ये मांगा, ये मांगा और ये नहीं मांगा, ठीक है, लेकिन शेयर होल्डर ने आ, ये भी मांगा मान लेते हैं, ये मांगा और ये नहीं मांगा, लेकिन शेयर होल्डर ने क्या करा, ये पे कर दिया। यानी कंपनी ने मांगा नहीं और शेयर होल्डर ने अपनी मर्जी से पेमेंट कर दिया एडवांस में। तो यहाँ पे क्या होगा, कॉल्ड अप बताओ पहले कितना है, कॉल्ड अप आठ है, लेकिन पेड अप बताओ कितना है सर, पेड अप तो यहाँ पे दस हो गया। अब कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे तो यहाँ पे हमारे पास आ गया कॉल्स इन एडवांस। तो यहाँ पे अब शेयर होल्डर क्या बोलेगा, भाई जब मैंने नहीं दिए थे तो तुमने ब्याज हमसे लिए, अब हमने एडवांस में दिए हैं तो हमें आप ब्याज दो। तो कंपनी ये बोल सकते हैं मैंने थोड़ी ना मांगे, तो बोल शेयर होल्डर ये भी बोल सकता है नहीं मांगे तो वापस दे देते, रख क्यों लिए फिर आपने, ठीक है ना। अगर आपने रख लिए तो यानी आपको चाहिए था, तो अब हमें ब्याज दो। तो गवर्नमेंट हमेशा पब्लिक के फेवर में होती है, तो अब कंपनी को ब्याज जो देना पड़ेगा ना दैट इज बारह परसेंट। यानी कंपनी अगर ब्याज लेगी तो दस परसेंट, ये पर एनम है, और अगर देगी तो कितने परसेंट, बारह परसेंट। ये सारी बातें जो है हमारी कंपनी लॉ के अंदर लिखा हुआ है, टेबल एफ के अंदर ये बातें लिखी हुई है, जहां पे एक शेड्यूल होता है रूल एंड रेगुलेशन का, वहां ये बातें लिखा हुआ है। इस रेट को याद रखना है आपको, इंटरेस्ट भी कैलकुलेशन करना पड़ेगा। पहले तो ट्वेल्थ में नहीं था लेकिन अब है, ठीक है। आगे चलते हैं सर, इसके बाद देखते हैं, एक मिनट। हाँ जी, यहां तक क्लियर है? नहीं नहीं, अभी क्लास ओवर नहीं हुई है। यहां तक क्लियर है सभी बच्चों को? तो आगे बढ़ा जाए। फिफ्थ पॉइंट और कर लेते हैं। वैसे मैं सोच रहा था अलग से कराऊं, लेकिन फिफ्थ पॉइंट और कर लेते हैं। यहां तक क्लियर है? एक बार बता दीजिए फटाफट। यस क्लियर। चलिए एक फिफ्थ पॉइंट और देखिए, कुछ एक वर्ड्स जैसे मैं कई बार यूज करूंगा कॉल्स इन एरियर, तो आपको समझ जाना है कॉल्स इन एरियर का मतलब है शेयर होल्डर ने पैसे नहीं दिए। मैं बोलूं कॉल्स इन एडवांस, तो आपको समझ जाना है कि शेयर होल्डर ने एक्स्ट्रा पैसे दे दिए। इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा वो देखेंगे। मैं बोलूं कि भैया पेड अप, तो आपको समझ जाना है कि भैया शेयर होल्डर पैसा दे रहा है। मैं बोलूं कॉल्ड अप, तो समझ जाना है कि कंपनी ने मांगे हैं, जरूरी नहीं है कि शेयर होल्डर सारे दे देगा। तो ये वर्ड है। अब मान लीजिए अब कंपनी ने क्या करा, सपोज कंपनी ने बोला कि भैया तू मेरे को ये भी दे, ये भी दे और ये भी दे और ये भी दे और ये भी दे। एक शेयर होल्डर ने क्या करा यहाँ कलाकारी कि शेयर होल्डर ने ये दे दिया और ये दे दिया, ये दे दिया और ये नहीं दिया, ठीक है। और उसके बाद फिर इससे कॉल किया गया और ये भी नहीं दिया, यानी वो पैसे दे ही नहीं रहा। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, जब शेयर होल्डर से पैसे कंपनी बार बार मांग रही है तो ऑब्वियस सी बात है शेयर होल्डर परेशान कर रहा है कंपनी को। तो यहाँ पे कंपनी के साइड से अगर मैं कॉल्ड अप बोलूं, कॉल्ड अप तो दस रुपए मांग लिए, लेकिन शेयर होल्डर की पेड अप की बात करूँ, पेड अप अगर मैं शेयर होल्डर की बात करूँ तो कितने भी दिए उसने, सिर्फ ये वाले, यानी दो तीन पांच और दो सात, पेड अप कितने हो गए सात रुपए। अब ये ध्यान रखना, कॉल्ड अप और पेड अप कितने हो गए सात। अभी देख, अब आगे हम चलते हैं दस और सात। अगर हम आगे देखें फर्दर, तो मैंने क्या कहा कि भैया आप पैसे नहीं दे रहे तो एक काम करते हैं, आप शेयर होल्डर आपने जितने पैसे दिए हैं वो सारे मैं आपके पैसे जब्त कर लूंगा। जब्त का मतलब होता है कि आपके जितने पैसे दिए थे वो सारे पैसे मेरे पास ही रहेंगे और जो हम आपको शेयर्स दे रहे थे बार-बार आपको कंपनी के अंदर एक आ, हम मेंबर बना रहे थे, अब उस मेंबर से आपको बेदखल कर दिया जाता है, आप वो मेंबर रहेंगे ही नहीं। तो यानी आपके पैसे फोरफीचर होंगे, कभी शेयर फोरफीचर नहीं होता, आपके पैसे फोरफीचर होंगे और जितने भी आपको मैंने मेंबर बनाया था हर जगह से अब आपका नाम हटा दिया जाएगा। तो अब यहां पे कंपनी क्या कर सकती है, आपके लिखा क्या जाता है, शेयर फोरफीचर। तो फोरफीचर कितने, जितने पैसे उसने दिए होंगे उसी को फोरफीचर कर सकते हैं। तो जितने पैसे कितने दिए उसने, इसने दिए सात, नहीं दिए सात, तो हाँ फोरफीचर कितना होगा सात। तो एक चीज नोटिस करिए सर, पेड अप भी सात और फोरफीचर भी सात, तो बिल्कुल सही बात है, जितना पेड अप होता है उतना ही क्या होता है हमारा शेयर फोरफीचर होगा, जितने आप दोगे उतने फोरफीचर करूंगा। तो कुछ एक ये बेसिक टर्म्स है जो कि हमने देख लिए, ठीक है। मैं स्टार्टिंग से एक बार रिवाइज कराता हूं कि क्या क्या देखा सर। चलिए आ जाइए सर। सबसे पहले हम अगर बात कर रहे थे सर, यहां से मेनली है कि कंपनी अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा लेता है, कहां, कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्ट्रेशन करवाने जाता है तो कंपनी को एक नंबर ऑफ शेयर्स रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है, जिसको क्या बोलते हैं हम, authorise capital, registered capital, floated capital, ये नाम एक ही है। अब उसमें से जितने भी कंपनी ने लोगों को बेचने की कोशिश की है उसको क्या बोलते हैं, पब्लिक ऑफर या इशू प्राइस। इसको हम जब पहली बार कंपनी ऐसा काम करती है तो इसको हम इनिशियल पब्लिक ऑफर भी बोल देते हैं, जिसको आईपीओ के नाम से बहुत पॉपुलर रहता है, इनिशियल पब्लिक ऑफर। अब कंपनी के जब पांच लाख बिक जाएंगे तो कभी फ्यूचर में पैसे की जरूरत होगी तो कंपनी फिर दोबारा लेके आएगा, इसमें से बोलेगा चलो यार अब एक काम करता हूं दो लाख बेच देता हूं, तो इसको क्या बोला जाता है, फर्दर। अब इनिशियल तो रहा ही नहीं, इनिशियल का मतलब पहली बार। अब पहली बार के बाद जब दूसरा काम करोगे तो उसका वर्ड क्या होगा, फर्दर, फर्दर पब्लिक ऑफर। तो इसे इसलिए एफपीओ बोला जाता है। क्या बोला जाता है हमारा, तो जब कभी भी सुनो कभी वर्ड के एफपीओ आया तो समझ जाना इस कंपनी ने पहले अपने शेयर, अगर आईपीओ आया है तो समझ जाना भाई कंपनी पहली बार शेयर इशू करने जा रही है। इसके अंदर अगर सारे के सारे शेयर्स बिक गए तो फुल्ली सब्सक्राइब, ज्यादा शेयर अगर आ गए मेरे पास तो ओवर सब्सक्राइब, कम आ गए तो अंडर सब्सक्राइब। रूल के हिसाब से मिनिमम आपके 90% शेयर तो बिकने ही बिकने चाहिए। आगे देखा जाए तो अब शेयर्स को दो टाइप से मंगाया जा सकता है, या तो सारे पैसे इकट्ठे मंगाए जा सकते हैं जिसको बोलते हैं लमसम, और शेयर्स को टुकड़ों में मंगाया जाएगा दैट इज इंस्टॉलमेंट। पहली बार जो मंगाया जाएगा दैट इज एप्लीकेशन, दूसरी बार जो मंगाया जाएगा अलॉटमेंट, उसके बाद फर्स्ट सेकंड थर्ड और लास्ट वाले को नंबर के हिसाब से बुला लो या फाइनल कॉल के नाम से भी बुला सकते हो। इसके बाद देखा जाए कंपनी जितने पैसे आपसे मांग लेती है उसको क्या बोलते हैं कॉल्ड अप, और जितने शेयर होल्डर पेड कर देती है उसको क्या बोलते हैं पेड अप। जैसे यहाँ पे कंपनी ने ये मांगा और मैं यहाँ शेयर होल्डर भी लिख देता हूँ, शेयर होल्डर ने सब दे दिए, ये सब दे दिए, तो यहाँ पे कॉल्ड अप भी 10 हो गया और पेड अप भी 10 हो गया। इस वाले केस के अंदर कंपनी ने यही मांगे और शेयर होल्डर ने क्या करा, जितना कंपनी ने मांगा वो शेयर होल्डर ने दे दिया, तो कंपनी ने भी यहाँ पे नहीं मांगे लास्ट वाले, तो कॉल्ड अप भी और पेड अप भी बराबर हो गए, और जो बाकी का बच गया उसको क्या नाम दिया, इस वाले को हमने अनकॉल्ड नाम दे दिया, और इसका एक और नाम क्या पड़ गया, रिजर्व कैपिटल। एक कैपिटल रिजर्व भी होता है लेकिन ये रिजर्व कैपिटल है। इसके बाद कंपनी ने ये मांगा, ये मांगा, ये मांगा, ये मांगा, ये मांगा, ये क्या हो गया हमारा सर, एक शेयर होल्डर ने क्या करा, ये वाला नहीं दिया। जब ऐसा हो जाए तो जब शेयर होल्डर नहीं देगा तो उसको क्या बोलेंगे हम, कॉल्स इन एरियर। मैं यहाँ शेयर होल्डर लिख देता हूँ, ये दिया, ये दिया, ये दिया, ये दिया, ये नहीं दिया, ठीक है ना, ऐसे लिख दिया मैंने शेयर होल्डर। और ये वाले किसके लिए लाइन बना दी, चलो कंपनी के लिए। तो जो कंपनी को नहीं दिया दैट इज क्या होगा हमारा, कॉल्स इन एरियर। और ये हो गया हमारा पेड अप कितना हो गया, 8 रुपए, क्योंकि शेयर होल्डर ने इतने ही दिए हैं। अगले केस में शेयर होल्डर ने, कंपनी ने ये मांगा, ये मांगा, ये मांगा, ये मांगा, ये मांगा, ये नहीं मांगा, लेकिन शेयर होल्डर ने ये, ये, ये और ये भी दे दिया, तो कॉल्ड अप तो 8 हुए लेकिन पेड अप कितने हो गए, 10। तो यहाँ पे कॉल्स इन एडवांस हो गया कितना, तो आपका कॉल्स इन एडवांस तो रुपए में लिखा ही नहीं, कितने रुपए हो गए यहाँ पे, तो 2 हो गए ना calls in advance, calls in advance हो गया आपका 10 रुपए। अब ऐसे सिचुएशन में आप देखो जब एरियर होगा तो हमें 10% कंपनी ब्याज वसूल लेगा हमसे, और जब एडवांस होगा तो हमें 10% ब्याज देना पड़ेगा। तो ये सारा का सारा सिनेरियो है, और जितने पैसे नहीं देंगे उसको क्या बोलेंगे, शेयर फोरफीचर। तो ये पूरा का पूरा एक हमारा सिस्टम है जिसे बोलते हैं हम कंपनी अकाउंट की सारी अकाउंटिंग के अंदर जो बेसिक टर्म्स यूज होंगे वो है। प्रीमियम भी कुछ बच्चों का होगा, अंडरराइटर वगैरह सब देखेंगे, धीरे धीरे आएगा। अगली क्लास से हम पूरे पूरे क्वेश्चंस और जनरल एंट्री एक करेंगे और क्वेश्चंस करने स्टार्ट करेंगे। अगली क्लास के अंदर हम कॉल्स इन एरियर को खत्म कर चुके होंगे अगली क्लास के अंदर, क्योंकि मैं जितने टॉपिक मैंने लिखवाए हैं इसी टॉपिक के हिसाब से लेके चलूंगा। और अब बहुत ज्यादा डिटेल मतलब मैं बात करूं तो धीरे धीरे नहीं, ये भी खत्म हो जाएगा अगली क्लास में, ये भी खत्म हो जाएगा, उससे अगली क्लास में कॉल्स इन एडवांस 2 से 3 दिन लगने वाला है, ठीक है। तो यहां तक सभी बच्चे को क्लियर है, क्या क्या है सभी स्टूडेंट को क्लियर?